अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि इस्तंजे के दरमियान यानी पेशाब या फिर पखाना करते हुए क्या क्या काम नहीं करना चाहिए, या फिर आप यूँ कह सकते हो कि कि काम करने से gunaah मिलता है, तो वो चीज़ें कितनी हैं और क्या क्या है, तो इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। और आजकल के ज़माने के अंदर क्या होता है इन सब के साथ हम फिट करेंगे कि हमें क्या नहीं करना चाहिए और आजकल हम कर क्या रहे हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम ये सब बात करेंगे। तो वीडियो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वीडियो के एंड तक ज़रूर देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ऐसी नौ चीज़ें हैं कि जिनको पेशाब या फिर पखाना के दरमियान में नहीं करना चाहिए। उनमें से सबसे पहले नंबर पर है बात करना। बिला किसी ज़रूरत के और बग़ैर ज़रूरत के अगर कोई पेशाब या फिर पखाने के दरमियान में बैठकर बात करता है तो ऐसे बात करना makru तहरीमी है। यानी पेशाब और पखाने के दरमियान में बैठकर बग़ैर ज़रूरत के, बग़ैर उज़्र के बात करना gunaah है। इस तरीके से बात करने से gunaah मिलता है। लेकिन आजकल के ज़माने में आप देखते होंगे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जैसे पास पास में baitulkhala होता है, istenja खाना होता है, तो बैठकर एक दूसरे से बात करते हैं। तो इस तरीके से बात नहीं करनी चाहिए। इस तरीके से बात करने से gunaah मिलता है, ऐसा करना makru तहरीमी है। दूसरे नंबर पर है कि बिला ज़रूरत खांसना, और इस्तिंजे के अंदर बैठकर पखाने या पेशाब के दरमियान में कोई ज़रूरत नहीं है, कोई काम नहीं है, खामखा खांसना इस तरीके से नहीं खांसना चाहिए। लेकिन अगर मजबूरी है, आप कहीं बाहर हो और उसके अंदर कोई कड़ा लगा हुआ नहीं है, मतलब कोई ऐसी ज़रूरत पेश आए कि अगर आप नहीं खांसोगे तो कोई दरवाज़ा खोलकर अंदर चला जाएगा, तो अगर ऐसी मजबूरी है तो वो अलग बात है। लेकिन बग़ैर ज़रूरत के, बिना किसी उज़्र के अंदर बैठकर खांसना ये गैर मुनासिब है, इस तरीके से नहीं खांसना चाहिए। तीसरे नंबर पर है कि किसी अंदर बैठकर पेशाब या फिर पखाना करते हुए किसी आयत का या किसी hadees का या किसी मुतबर्रक चीज़ का ज़िक्र करना या किसी मुतबर्रक चीज़ को पढ़ना। जैसे अंदर बैठकर अगर कोई quraan की आयत पढ़ने लगे या फिर कोई hadees पढ़ने लगे या फिर कोई और मुतबर्रक चीज़ है, तो इस तरीके से नहीं पढ़ना चाहिए, यह गैर मुनासिब है। अब आप यहाँ पर सवाल कर सकते हो कि जब हम इस्तिंजे के अंदर दाखिल होते हैं तो दुआ पढ़ते हैं, तो वो भी एक अच्छी चीज़ है, उसका पढ़ना कैसा है? तो मैं आपको बता दूं, जब हम ये दुआ पढ़ते हैं तो हम जब दाखिल होने से ये पहले दुआ पढ़ते हैं जब पहले दुआ पढ़ ली तो उससे कोई ताल्लुक़ ही नहीं है। और ये दुआ हम इसलिए पढ़ते हैं ताकि हम अंदर जाकर शैतान के वसाविस से महफूज रह सके। अल्लाह हमें शैतान की पनाह से महफूज फरमाए, इसलिए हम ये दुआ पढ़ते हैं। इस दुआ का मतलब यही है कि अंदर हम जा रहे हैं, अल्लाह तो हमें शैतान के वसाविस से महफूज फरमा। तो इस दुआ से तो आप खुद ही समझ सकते हो। तो ये दुआ और अंदर बैठकर पढ़ना कोई आयत या फिर कोई hadees या फिर कोई और दूसरी चीज़ का, मुतबर्रक चीज़ का पढ़ना, इन दोनों में कितना बड़ा फ़र्क है। तो इस तरीके से अंदर बैठकर नहीं पढ़ना चाहिए। चौथे नंबर पर है कि ऐसी चीज़ का साथ रखना जिसके ऊपर कोई आयत हो या फिर कोई hadees हो या फिर खुदा का नाम हो या फिर नबी का नाम हो या फिर फ़रिश्ते का नाम हो या फिर कोई मुअज़्ज़म शय का नाम हो, तो ऐसी चीज़ का लिखा हुआ, ऐसी चीज़ का कोई पर्चा साथ में लेकर अंदर नहीं जाना चाहिए, baitulkhala के अंदर नहीं जाना चाहिए। अब आप यहाँ पर सवाल कर सकते हो कि कोई अगर तावीज़ है तो तावीज़ के अंदर भी कोई आयत लिखी हुई होती है, या फिर आजकल मोबाइल के अंदर quraan का कोई एप्लीकेशन आता है, quraan का एप्लीकेशन आता है तो उसके अंदर quraan होता है पूरा का पूरा, तो वो मोबाइल हम लेकर अंदर जाते हैं, तो इस तरीके से ले जाना कैसा है? तो आप ये सवाल कर सकते हो। तो मैं आपको बता दूं कि मोबाइल की जो बात है, मोबाइल ये है कि जब हम वो एप्लीकेशन ओपन करेंगे तब जाके हमारे सामने quraan आएगा, और उसके अलावा हम मोबाइल को जब बंद करके रखते हैं तो quraan उसके अंदर छुप जाता है, तो quraan उसके अंदर छुप गया। इसी तरह तावीज़ के अंदर, तावीज़ के अंदर कोई आयत भले लिखी हुई होती है, लेकिन वो खोल के अंदर, तावीज़ के खोल के अंदर बंद होता है और ऊपर से उसको बंद कर दिया जाता है। और वो इसलिए होता है, कोई तबीब का दिया हुआ होगा या फिर उसका कोई इलाज चल रहा होगा, इसलिए उसके साथ तावीज़ होता है। तो ये जो बातें हैं इनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और ऐसे जैसे मोबाइल है या फिर तावीज़ लेकर जाना makru नहीं है, लेकिन अगर कोई वैसी बिला उज़्र के, बग़ैर किसी हाजत के कोई पर्चा है जिस पर कोई मतलब hadees लिखी हुई हो या फिर कोई आयत लिखी हुई हो, उसको ले जाना makru है, उसको नहीं ले जाना चाहिए। पाँचवें नंबर पर है कि लेट कर या फिर बैठ कर बग़ैर ज़रूरत के पाखाना या पेशाब करना। अगर कोई आदमी बग़ैर किसी ज़रूरत के लेट कर या फिर बैठ कर नहीं, खड़े होकर पेशाब या पखाना करता है तो उसके लिए makru है, इस तरीके से नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर कोई ज़रूरत है, अगर किसी को कोई बीमारी है कि वो बैठकर पेशाब नहीं कर सकता या फिर उसकी कमर टूटी हुई है तो वो खड़ा होकर ही पेशाब करेगा, अगर मजबूरी है तो कोई हरज नहीं है। इस्लाम के अंदर इतनी गुंजाइश है कि अगर किसी मजबूरी के अंदर कोई इंसान है तो उसके साथ कोई ज़बरदस्ती नहीं, तो इंसान की जैसी सहूलत होगी वो इस तरीके से अपना काम करेगा। लेकिन अगर कोई ज़रूरत नहीं है, कोई हाजत नहीं है, कोई उज़र नहीं है, उसके बावजूद अगर कोई खड़े होकर या फिर लेट कर पेशाब या पखाना करता है तो इस तरीके से करना makru है, इस तरीके से नहीं करना चाहिए। छठे नंबर पर है कि बिल्कुल बरहना होकर, बिल्कुल नंगा होकर पेशाब या पखाना करना। इसका मतलब यह है कि जब आप पेशाब या पखाना करने के लिए जाओ तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप बिल्कुल नंगे हो गए। ऐसा करने से शैतान जो है वो दिल के अंदर वसाविस डालता है, गलत वसाविस डालता है, तो इंसान उस वसाविस का शिकार भी हो जाता है बाज़ मर्तबा। तो इस तरीके से बिल्कुल नंगा नहीं होना चाहिए, बल्कि जितना मुमकिन हो सके कि अगर इतना सतर खोलने से हम अच्छी तरीके से पेशाब या पाखाना कर लेंगे तो इतना ही ज़रूरत के मुताबिक ही खोलें, ज़्यादा खोलने की ज़रूरत नहीं है और ऐसा नहीं करना चाहिए। सातवें नंबर पर है कि दाहिने हाथ से istenja करना, यानी पेशाब और पखाने से फारिग होने के बाद जो हम नजासत को धोंगे या फिर मकाम को धोंगे, हाजत के मकाम को धोंगे, तो वो दाहिने हाथ से करना नहीं करना चाहिए, बल्कि बाएं हाथ से करना चाहिए। आठवें नंबर पर है कि सलाम का जवाब देना, यानी आप इस्तिंजे के अंदर बैठे हो या फिर पेशाब या पखाने के दरमियान में बैठे हो, अगर कोई आपको सलाम करता है तो आप अंदर ही जवाब ना दे, उससे फारिग होकर आने के बाद बाहर आकर सलाम का जवाब दे। तो अंदर बैठकर ही सलाम का जवाब देना नहीं चाहिए। नवे नंबर पर है कि पेशाब या फिर पखाना के दरमियान में बैठकर अज़ान का जवाब देना या फिर शर्मगाह को या फिर पेशाब या पखाने को या निजासत को देखना या फिर पेशाब या पखाने पर थूकना, इस तरीके से नहीं थूकना चाहिए। ये सब बहुत कराहत वाली बात है। तो इन सब से जितना हो सके इन सब चीज़ों से बचना चाहिए। तो अभी ये जो मैंने नौ चीज़ें बताई है तो इन नौ चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि आजकल के ज़माने के अंदर ये सब बहुत खुलेआम होता है और बहुत ज़्यादा लोग बाग इस तरीके से करते हैं। तो हमें जो मैंने नौ चीज़ें बताई है इन सब से बचकर रहना चाहिए। तो अल्लाह ताला हम सबको इन सब चीज़ों से बचकर रहने की तौफीक अता फ़रमाए। आप भी दुआ कीजिए मेरे लिए, मैं भी इंशाअल्लाह आपके लिए दुआ करूँगा। तो आज की वीडियो के अंदर इतना ही, इंशाअल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।